नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope सारे के सारे स्टूडेंट अच्छे होंगे। जस्ट एक मिनट दो, मैं थोड़ा सा ये सेटअप सही कर देता हूँ। हाँ, I hope सारे स्टूडेंट बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। चलिए तो थोड़ा सा हम लोग चर्चा करते हैं। SSC CHSL का नोटिफिकेशन आ चुका है, आप लोगों को पता होगा। SSC CHSL का नोटिफिकेशन आ गया, आप लोगों को पता होगा। अभी थोड़ा सा चर्चा करते हैं हम लोग डिटेल में कि कौन-कौन लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और क्या इसका सिलेबस रहने वाला है और सारी चीज़ों के सैलरी के पैकेज हो गया, वर्क हो गया, उन सारी चीज़ों पर हम लोग डिटेल में डिस्कशन करेंगे और समझेंगे कि एक्चुअली कुछ ग्रामीण क्षेत्र के स्टूडेंट होते हैं, उन्हें CHSL का मतलब भी नहीं पता, LDC clerk का भी मतलब नहीं पता, तो वो सारी चीज़ें हम लोग थोड़ा हिंदी में एक्सप्लेन करेंगे, अपनी भाषा में, आसान भाषा में समझाने की आप लोगों को कोशिश करेंगे, ठीक है ना। हाँ जी, अब देखिए सबसे पहले मैं चर्चा करता हूँ आप लोगों के लिए SSC CHSL की 2022 वाली जो वैकेंसी आ चुकी है, ठीक है, SSC CHSL। अब सबसे पहले तो ये सर ये बताइए, क्या किसी पर्टिकुलर एक स्टेट के लिए, बेटा ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, ऑल ओवर इंडिया के लिए, आप किसी भी राज्य के रहने वाले स्टूडेंट हैं तो आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है जी। अब उसके बाद में सर दूसरा डाउट, सर सबसे पहले हमें बता दीजिएगा कि इसका सैलरी पैकेज कितना रहता है, ताकि थोड़ा सा अट्रैक्शन बढ़े हमकी इसकी प्रिपरेशन। बेटा बाकी सारी गवर्नमेंट जॉब में जितनी सैलरी रहती है उससे थोड़ा सा अपर इसकी रहती है। नॉर्मली जो ग्रेड की बता रहा हूँ मैं, जैसे कि एवरेज में लगभग थर्टी से इसकी स्टार्ट हो जाती है और फोर्टी तक इसकी जाती है, डिफरेंट डिफरेंट पोस्टों की। डिपेंड करता है कि आपको कौन सा एनआईए मिल रहा है, सीबीआई मिल रहा है, होम मिनिस्ट्री मिल रहा है, किस डिपार्टमेंट में आप जा रहे हो, ठीक है ना। आपको पता है क्लर्क का आपका वर्क रहेगा, कंप्यूटर ऑपरेटर का, वो आपका ऑफिशियली वर्क है, फील्ड का वर्क है नहीं। चलिए अब उसके बाद में सर बात करें, सर कब से फॉर्म भरना स्टार्ट रहेंगे, कितना फीस रहेगा, क्या एज रिलैक्सेशन रहेगा, किस तरह के चीज़ें रहेंगी, तो उन्हीं को सबको आइए चर्चा करते हैं। देखिए अगर सबसे पहले मैं बात करूं इसका फॉर्म आप लोगों का, ठीक है, आज से स्टार्ट हो गया एक दो, यानी कि एक फरवरी 2022 से आप लोग इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। एक फरवरी 2022 से आप SSC CHSL का फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करूं अगर मैं, देखिए आइए, हाँ नेक्स्ट बात करूं तो इसका लास्ट डेट है जो 7 मार्च 2022 इसका लास्ट डेट है, 7 मार्च 2022 इसका लास्ट डेट है। जब तक आप लोग इसके बीच के समय में आप लोग इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ठीक है ना। हाँ जी, अब उसके बाद में चार्जेस की बात करूं, अगर आप जनरल से हैं, ओबीसी से हैं और ईडब्ल्यूएस से हैं तो आपको मात्र हंड्रेड रुपीज़ चार्ज देना होगा, ठीक है। अगर then after that बात करूं, अगर आप एससी हैं, एसटी हैं, फिजिकल हैंडीकैप हैं तो बेटा आपको जीरो रुपीज चार्ज देना होगा कोई भी। और आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपको जीरो रुपये, तो इसका मतलब गर्ल्स के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। गर्ल्स को इसका, अगर आप इसकी भर्ती होना चाहते हैं SSC CHSL के थ्रू गवर्नमेंट जॉब लेना चाहते हैं तो आपके लिए जीरो रुपये प्राइस है, इसका गर्ल्स के लिए अच्छा बेनिफिट मिल रहा है, ठीक है। चलिए अब उसके बाद में सर बात करें एज रिलैक्सेशन, एज में छूट कितनी है और एक्चुअल एज कितनी दे रखी है। एज देख लो बेटा, कम से कम आपकी एज 18 होनी चाहिए, कम से कम आपकी एज 18 होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा आपकी एज 27 होनी चाहिए। ये हो गया भाई जर्नल वाले बच्चों के लिए, ठीक है ना, जर्नल वाले बच्चों के लिए ये है। अब एज बिटवीन, ठीक है ना, एज आपकी कब काउंट होगी, दो फरवरी, दो जनवरी उन्नीस सौ पचानवे, ये तो आप लोगों को दे रखा है क्राइटेरिया। इसके बीच में आपकी अगर डेट ऑफ बर्थ है तो आप इसके लिए एप्लीकेबल हैं, ठीक है ना। अगर दो एक उन्नीस सौ पचानवे से लेके एक एक दो हज़ार चार के बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ आती है, जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक बच्चे की डेट ऑफ बर्थ उठा लेता हूँ, जैसे कि चौदह जीरो दो और उसकी दो हज़ार है, ये देखिए एक बच्चे की मैंने उठा ली अट्ठाईस जीरो और उन्नीस सौ छियानवे। बेटा ये दोनों, इन दोनों, ये दोनों डेट ऑफ बर्थ हैं जो जिनकी भी बच्चों की डेट ऑफ बर्थ है, दोनों के दोनों इसके अंदर ही आती है, ठीक है ना। तो ये दोनों अप्लाई कर सकते हैं, ये बच्चा भी अप्लाई कर सकता है, ये बच्चा भी अप्लाई कर सकता है SSC CHSL के लिए, ठीक है। हम्म। चलिए अब उसके बाद में अगर एज रिलैक्सेशन की बात करूं सर, एज में छूट कितना मिलेगा तो वो भी देख लीजिए आप। अगर आप एससी और एसटी कैंडिडेट हैं, अगर आप एससी और एसटी कैंडिडेट हैं तो 27 में प्लस पाँच ऐड कर दो आप, 27 में प्लस पाँच ऐड कर दो, सात पाँच बारह और बत्तीस, ठीक है जी, ये आपकी हो गई बत्तीस। आप लोगों के लिए जो एक्सपायरी डेट है यानी कि एज मैक्सिमम है वो 32 हो जाएगी। इनको पाँच साल की छूट दी जा रही है। ओबीसी वाले कैंडिडेटों को तीन साल की छूट जा रही है। फिजिकल हैंडीकैप यूआर से उनको दस साल की दी जा रही है। फिजिकल हैंडीकैप जो ओबीसी से है उनको तेरह साल की दी जा रही है। फिजिकल हैंडीकैप एससी एसटी से उन लोगों के लिए पंद्रह साल की छूट दी जा रही है ssc के अकॉर्डिंग, ठीक है, ssc के रिगार्डिंग, ठीक है। यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर है, I hope यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर होंगी। चलिए अब नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्या कह रहा है, चलिए देखिएगा। अब उसके बाद में आप समझिएगा कि सर इसका आ, पेपर पैटर्न क्या रहता है। देखिए सबसे पहले बेटा आपका होता है टायर फर्स्ट, ठीक है, फिर उसके बाद में आपको होता है tier second, then after that होता है आपका टायर थर्ड। तीन स्टेज में आपका एग्जाम होता है, टायर फर्स्ट, टायर सेकंड और tier third, first level, second level, third level. इसमें आपका एक कंप्यूटर बेस्ड पेपर होता है, ठीक है, इसमें कंप्यूटर बेस्ड पेपर होता है, इसमें डिस्क्रिप्टिव टाइप पेपर होता है, ये आपका स्किल टेस्ट होता है, ठीक है। तीन स्टेज में इसका पेपर होता है, तीन स्टेज में, ठीक है ना। देन आफ्टर दैट आपकी फाइनल कटऑफ लगती है, फिर उसके बाद में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है, ठीक है ना। अब देख लीजिए आप अपना टायर, ये आपका टायर फर्स्ट का सिलेबस है। अगर मैं सिलेबस का डिस्कशन करूं थोड़ा सा, टायर फर्स्ट का सिलेबस क्या रहता है, देखिए इधर देख लीजिए। टायर फर्स्ट की अगर मैं बात करूं, टायर फर्स्ट में आप लोगों से पूछा जाता है, सबसे पहले एक पेपर होता है जिसमें सौ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दो सौ नंबर का होता है मार्क्स और एक घंटे का आपको समय मिलता है। सौ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दो सौ नंबर का होता है, एक घंटे का आपको समय मिलता है, ठीक है ना। सिलेबस की बात करूं, आपको इंग्लिश से 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि 50 नंबर के होते हैं, ठीक है। reasoning से आपसे 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 50 नंबर के होते हैं, ठीक है। क्वांटिटी एप्टीट्यूड यानी कि मैथमेटिक्स से, अर्थमेटिक्स से आपके 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 50 नंबर के होते हैं। जनरल अवेयरनेस जिसमें आपका history भी आ जाता है, पॉलिटी भी आता जाता है, जियोग्राफी भी आ जाता है, इकोनॉमिक्स भी आ जाता है, स्टैटिक जीके भी आ जाता है, ये अपने आप में पूरा जीएस का एक पोर्शन हो जाता है। 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 50 मार्क्स का होगा, वन आवर का समय मिलेगा, 100 क्वेश्चन होंगे, 200 नंबर का पेपर होगा, ठीक है ना। ये आपका प्री है, एक तरह से टायर फर्स्ट, ठीक है। जैसे टायर फर्स्ट को क्वालिफाइड करते हो और टायर फर्स्ट के जो मार्क्स है आपके फाइनल मेरिट में काउंट होंगे, ये चीज आपने ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है ना। आपके टायर जो फर्स्ट का पेपर है, आप अगर अच्छा स्कोर करते हैं इसमें, आप अगर अच्छा स्कोर करते हैं 150 प्लस कर देते हैं तो आपको मेरिट में पूरा चांस है कि फाइनल तक सिलेक्शन मिल जाए। तो इसलिए इसमें ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आपको काउंट करना है, ठीक है। हाँ, अब उसके बाद में जैसे आप टायर फर्स्ट को क्वालिफाइड करेंगे, then after that पहुंचेंगे आपको टायर सेकंड की तरफ बेटा, टायर सेकंड की तरफ। अब टायर सेकंड में क्या है, टायर सेकंड में आपका एक रिटर्न पेपर होगा जिसमें आपको ऐसे और एप्लीकेशन में से कुछ ना कुछ लिखना होगा, ठीक है ना। भाषा आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं, हिंदी में चाहे हिंदी में लिख सकते हैं, इंग्लिश में चाहे इंग्लिश में लिख सकते हैं, जैसा आपको सूटेबल लगता है भाषा आप अपने अकॉर्डिंग, ठीक है ना। हाँ जी, अगर मैं कट ऑफ की बात करूं टायर फर्स्ट की, सर लगभग कट ऑफ कितनी जाती है, बच्चों का डाउट होगा कि सर टायर आपने सिलेबस बता दिया तो थोड़ा कट ऑफ भी बता दो। लगभग एक एवरेज पिछली साल की अगर मैं कट ऑफ की बात करूं लगभग 142, ठीक है ना। बेटा कट ऑफ कोई फिक्स नहीं रहती है, पोस्ट वाइज अलग जाएगी, स्टेट वाइज अलग जाएगी, कैटेगरी वाइज अलग जाएगी और डिपार्टमेंट वाइज अलग जाएगी, ठीक है ना। कैसे वो भी समझा देता हूँ, देखिएगा। आपकी कट ऑफ कोई फिक्स नहीं रहती है, ठीक है ना। देखिए अगर कट ऑफ की बात करें, जनरल की अलग जाएगी, ओबीसी की अलग जाएगी, एससी की अलग जाएगी, एसटी की अलग जाएगी, ईडब्ल्यूएस की अलग जाएगी, ठीक है। यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर है। फिर उसके बाद में वही कट ऑफ पोस्ट वाइज अलग जाएगी, जैसे आपने किसी एलडीसी के लिए अप्लाई किया है या फिर किसी और पोस्ट के लिए अप्लाई किया है। फिर उसके बाद में डिपार्टमेंट, बेटा सीबीआई की सबसे हाईएस्ट जाती है, एनआईए की उससे हाईएस्ट जाती है, होम मिनिस्ट्री की उससे हाईएस्ट जाती है, ऐसे ऐसे करके डिफरेंट डिफरेंट जाती है। मैंने एक एवरेज बता दिया आप लोगों को, लगभग इतनी कट ऑफ थी प्रीलिम्स की। डिपेंड नहीं करता कि फाइनल तक यही कट ऑफ रहेगी, नहीं। अब फाइनल की कट ऑफ कितने मार्क्स में से आती है सर, आप लोगों को पता होगा इसका जो प्री है वो कितने नंबर का होता है, दो सौ नंबर का। फिर उसके बाद में अगर मैं बात करूं इसका जो टायर सेकंड है, टायर सेकंड होता है बेटा सौ नंबर का, कितने का, सौ नंबर का। तो टोटल नंबर कितने हो गए, तीन सौ। तो आपका तीन सौ में से फाइनल कट ऑफ जाती है, ठीक है। हाँ जी, अब उसके बाद में बात करूँ tier third. Sir tier third में क्या होता है, टायर फर्स्ट बता दिया आपने, टायर सेकंड बता दिया। टायर थर्ड में होता है स्किल एंड टाइपिंग टेस्ट। कुछ पोस्टों के लिए स्किल टेस्ट कंपलसरी होता है, कुछ पोस्टों के लिए टाइपिंग टेस्ट कंपलसरी होता है। देखिएगा अब इसमें सर करना क्या होता है, आप लोगों को लगभग अगर बात करें, ठीक है ना, लगभग आप लोगों को ढाई सौ वर्ड लिखने होंगे, ढाई सौ वर्ड लिखे होंगे। अगर कंप्यूटर की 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 बात करूं तो की तो वो अब काफ़ी ज़्यादा चले जाएंगे, आठ हज़ार के आसपास चली जाती है। की का मतलब होता है एक बटन और वर्ड का मतलब होता है कंप्लीट एक वर्ड, इतना। जैसे अगर मैं बात करूं नॉर्मलाइजेशन अपने आप में एक वर्ड है, उसमें कीवर्ड की बात करूं तो चौदह से पंद्रह चली जाएंगे, पंद्रह वर्ड, ठीक है ना। हाँ जी। अब उसके बाद में जब उसके बाद में ये हो जाएगा तब उसके बाद में आपकी लगे बेटा final cut off. Final cut off में अगर आपका नाम आता है तो देन आफ्टर दैट आप लोगों को बुलाया जाता है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है ना, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन। चलिए अब उसके बाद में बात करूं सर नेगेटिव मार्किंग। हाँ बेटा नेगेटिव मार्किंग इसमें रहती है, वो भी वन बाई फोर की। एक क्वेश्चन जो आपका होता है दो नंबर का होता है, कितने का? दो नंबर का। तो इसमें से अगर काटेगा तो कितने काट लेगा? जीरो पॉइंट फाइव काट लेगा, यानी कि एक चौथाई काट लेगा, जीरो पॉइंट फाइव जीरो इतना काट लेगा, यानी कि आधा नंबर काट लेगा अगर आप गलत करोगे तो, ठीक है। यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर है, अगर कोई डाउट हो तो बताइए, अभी नेक्स्ट चलते हैं, ठीक है ना। हाँ जी, यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर है। देखिए अब टायर सेकंड को समझ लो अपनों को। टायर सेकंड की अगर मैं बात करूं, आप लोगों को इंग्लिश और हिंदी एक लैंग्वेज में आप लोगों को लिखना होगा, ठीक है ना। या तो ऐसे लिखवाया जाएगा आपसे एप्लीकेशन या लेटर, ठीक है ना। अगर बात करें लगभग आपको ढाई सौ वर्ड लिखने होंगे उसमें। ढाई सौ वर्ड लिखने के बाद में आप लोगों को पता है सौ नंबर का वो पेपर रहता है सेकंड वाला डिस्क्रिप्टिव जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, जो पेन कॉपी से लिखना होगा। इसमें कम से कम कम से कम कम से कम आपको तैंतीस परसेंट लाना कंपलसरी है अगर आपको पास होना है तो। आपको तैंतीस परसेंट लाना कंपलसरी है अगर आपको पास होना है तो SSC CHSL के टायर सेकंड में। अगर बात करें फर्स्ट में क्या है, दो सौ नंबर है, सेकंड सौ नंबर है, टोटल जो फाइनल कटअप जाती है वो तीन सौ नंबर में से जाती है, ठीक है ना। डिपेंड करता है कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग जाती है, ठीक है ना। मैं तो ये कहना चाहता हूँ आप कम से कम कम से कम टू थर्टी प्लस में रखिएगा, इसमें टू थर्टी प्लस रखेंगे तो आपका फाइनल सिलेक्शन होने के पूरा चांसेस है, ठीक है ना। तो बाकी अगर और कोई स्ट्रेटेजी जाननी है और कोई सिलेबस जानना है, पेपर का पैटर्न जानना है, फिर प्रीवियस ईयर पेपर के ऊपर डिस्कशन करना है, तो मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा। आप कमेंट करके जरूर बता दीजिए मुझे कि सर इस पर आप नेक्स्ट वीडियो लेके आइए, SSC CHSL को और डिटेल में हमें समझा दीजिए। आप लोगों को पता है SSC CHSL का, SSC का पूरा ही कैलेंडर आ चुका है, कब इसका पेपर होने वाला है। आपको पेपर की भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि पेपर कब होगा इसका, देख लीजिए। ऑनलाइन एग्जाम पेपर फर्स्ट मई दो हज़ार बाईस, मई दो हज़ार बाईस में इसका फर्स्ट पेपर होगा। अगर पेपर सेकंड की वहीं पे मैं बात करूं, अभी इसका डेट नहीं आया। जैसे ही पेपर, जैसे थोड़े से कोविड की सिचुएशन नॉर्मल होती है, आप लोगों को पता होगा ओमिक्रॉन वेरिएंट, एक और नया वेरिएंट आ गया, पता नहीं कहाँ कहाँ से वेरिएंट बन बन के आ रहे हैं, ठीक है ना। तो इसका जो मई में आप लोगों का एग्जाम है, ज़्यादा समय आप लोगों के पास में बचा नहीं है, तो आप लोग प्रिपरेशन अपनी अच्छे से कीजिए, जोरों पे कीजिए, ताकि आप लोग दो हज़ार बाईस में अपना फाइनल सिलेक्शन पा पाएँ। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मैं मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।